Welcome to your own channel Civils Taiyari. Fundamental rights series में आप सबका स्वागत है। ये पार्ट थ्री है और यहाँ पे हम discussion करेंगे Right Against Exploitation से। इससे पहले जो राइट्स थे, right to freedom and right to equality, वो सारे हम कवर कर चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अगेंस्ट Exploitation, और यहाँ से हम शुरू करेंगे, कोशिश करेंगे कि सारे जो Fundamental Rights का जो भी discussion है आज हम वाइंड अप कर दें। तो अ, सबसे पहले हमें देखना है आर्टिकल 23। आर्टिकल 22 तक का discussion हम कर चुके हैं, यहाँ आज हम आर्टिकल 23 से बिगिन करेंगे। आर्टिकल 23 को अगर हम देखें तो बेसिकली आर्टिकल 23 कहता है कि, अ, जो ट्रैफिक होती है या फिर, अ, जो ह्यूमन, अ, बीइंग्स में डीलिंग होती है उसको जो है बैन करने, अ, किया जाता है। आर्टिकल 23 का क्लॉज 1 कहता है traffic in human beings and begar and other similar forms of forced labour are prohibited and any contravention of this provision shall be an offence punishable in accordance with the law. तो इसका मतलब क्या है कि आर्टिकल 23 का क्लॉज 1 जो है ये प्रोहिबिट करता है ट्रैफिक, मतलब कि ह्यूमन बीइंग्स में डील करना, उनको खरीदना या बेचना, बेगार जो कि फोर्स लेबर होता है, किसी से ज़बरदस्ती काम करवाना बिना उसको पैसे दिए, या किसी भी इस तरह का कोई सिमिलर फॉर्म है फोर्स लेबर का, तो वो जो है, अ, फंडामे-, वो Fundamental Rights के अगेंस्ट है और इस चीज़ को बैन किया जाता है, इस चीज़ को जो है ख़त्म किया जाता है बाय आर्टिकल 23 क्लॉज 1। उसके बाद ये भी कहा गया है कि अगर इस प्रोविजन को कोई का कॉन्ट्रावेंशन होता है, मतलब कि अगर ये प्रोविजन नहीं माना जाता तो ये एक ऑफेंस होगा, ये एक कॉग्निजेबल ऑफेंस होगा और इसको जो है पनिश किया जाएगा इन अकॉर्डेंस विद लॉ। तो आप देख सकते हैं कि ये जो है सेल्फ एग्जीक्यूटरी आर्टिकल नहीं है, इस आर्टिकल को एग्जीक्यूट करने के लिए लॉ बनाने की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि इसको जो है ऑल्दो ये प्रोहिबिट तो कर दिया, बट अगर हमने, अ, अगर कोई इस, इस प्रैक्टिस को कंटिन्यू करता है तो उसको जो पनिशमेंट दिया जाएगा वो लॉ के अकॉर्डिंग दिया जाएगा और ये लॉ जो है फ्रेम की जाएगी पार्लियामेंट के द्वारा। ये राइट आपका जो है ऐसा राइट है जो कि सिटीजन्स और नॉन सिटीजन्स दोनों के पास अवेलेबल है और ये ना केवल इंडिविजुअल को प्रोटेक्ट करता है अगेंस्ट स्टेट, बट इंडिविजुअल को प्राइवेट पर्सन्स के अगेंस्ट भी प्रोटेक्ट करता है। तो हमने अपने, अ, Fundamental Rights के discussion में देखा था कि जो Fundamental Rights होते हैं वो ज़्यादातर, अ, स्टेट के अगेंस्ट प्रोवाइड होते हैं, बट कुछ Fundamental Rights even private persons के अगेंस्ट भी प्रोवाइड होते हैं और आर्टिकल 23 एक ऐसा राइट है जो कि प्राइवेट पर्सन्स को भी के अगेंस्ट भी प्रोवाइड किया जाता है। तो दो चीज़ें हमने देखी, आर्टिकल 23 जो कि, अ, फोर्स लेबर और बेगार को बैन करता है और दूसरी चीज़ बैन तो करता है, प्रोहिबिट तो करता है, बट इसका जो पनिशमेंट है वो इस आर्टिकल में नहीं मेंशन नहीं है। इसका पनिशमेंट जो है लॉ के अकॉर्डिंग पार्लियामेंट के द्वारा बनाया जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो आर्टिकल है ये सेल्फ एग्जीक्यूटरी नहीं है, इसको एग्जीक्यूट करने के लिए एक लॉ की आवश्यकता पड़ेगी। दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ पर जो आर्टिकल है ये ना केवल सिटीजन्स के को मिलेगा बल्कि, अ, बल्कि हमारे जो नॉन सिटीजन्स हैं उनको भी मिलता है। और उसके अलावा इस आर्टिकल में एक और चीज़ जो हमें ध्यान करने वाली है वो ये है कि इस आर्टिकल का जो के, का जो प्रोटेक्शन है वो न केवल स्टेट के अगेंस्ट मिलता है बल्कि इवन जो है प्राइवेट पर्सन्स के अगेंस्ट मिलता है। अब एक्सप्रेशन जो ट्रैफिक इन ह्यूमन बीइंग है उसका क्या मतलब है? ट्रैफिक इन ह्यूमन बीइंग का मतलब है selling and buying of man, women, children like goods. सामान की तरह अगर व्यक्तियों को खरीदा या बेचा जाए तो उसको जो है चाइल्ड, उसको जो है ट्रैफिक कहा जाता है। या फिर ट्रैफिक की ही डेफिनेशन में और भी चीज़ें आती है जैसे कि immoral traffic of women and children including prostitution. Prostitution या इस तरह की कोई भी हर आ, को, कोई भी इमोरल काम के लिए अगर विमेन या बच्चों को खरीदा या बेचा जाता है तो वो भी ट्रैफिक के उसमें डेफिनेशन के अंदर कंसिडर किया जाएगा। फिर एक प्रथा होती थी देवदासी की। देवदासी की प्रथा में आ, कुछ टेम्पल्स को फीमेल्स जो है आ, वो दे दी जाती थी और वहाँ पे उनके साथ आ, उन, उनको जो है बेगार के रूप में रखा जाता था, तो वो भी आपका जो है ट्रैफिक के कैटेगरी में आएगा। और स्लेवरी, दास्ता, मतलब किसी को एज अ स्लेव अगर ट्रीट किया जाए तो ये भी हमारा ट्रैफिक की कैटेगरी में आता है। आर्टिकल 23 में हमने देखा कि साफ-साफ लिखा हुआ है कि अगर कॉन्ट्रावेंशन होगा तो इसके लिए कोई पनिशमेंट मिलेगा जो कि लॉ प्रोवाइड करेगी। तो इस, इसी, इस आर्टिकल को जो है अप्लाई करने के लिए पार्लियामेंट ने एक लॉ बनाई थी जिसका नाम है इमोरल ट्रैफिक प्रिवेंशन एक्ट 1956। इस एक्ट ने काफ़ी सारे जो प्रोविजंस हैं वो डिफाइन किए हैं। बेगार का जो टर्म है उसको भी डिफाइन किया है और बेगार का term under immoral traffic prevention act 1956 उसका मतलब है कंपलसरी वर्क विदाउट रिन्यूमरेशन। तो मतलब अगर ज़बरदस्ती किसी से कंपलसरीली काम कराया जाए और उसको जो है उस काम का कोई मेहनताना ना दिया जाए तो उसको जो है बेगार कहा जाता है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें इंडियन सिस्टम की, तो इंडियन सिस्टम में ये काफ़ी पेक्यूलियर था आ, क्योंकि का, काफ़ी जो है पेक्यूलियर इंडियन सिस्टम था, क्योंकि यहाँ पर ज़मींदार जो है ये फोर्स करते थे अपने टेनेंट्स को कि वो सर्विसेज जो है विदाउट पेमेंट लोगों को प्रोवाइड करें, मतलब अपने ज़मींदार को प्रोवाइड करें। इसको जो है ट्रैफिक कहा जाता था। बेगार के अलावा आर्टिकल 23 बाकी जो है बेगार जैसे फोर्स लेबर के जो फॉर्म्स होते हैं, जैसे बॉन्डेड लेबर हो गया, बंधुआ मजदूरी, इन सब चीज़ों को भी बैन करता है। फोर्स्ड लेबर का मतलब क्या है? फोर्स्ड लेबर का मतलब है अगर किसी व्यक्ति को उसकी इच्छा के विरुद्ध काम ज़बरदस्ती कराया जाए उसको जो है फोर्स्ड लेबर कहा जाता है।
फोर्स का मतलब केवल फिजिकल फोर्स नहीं है या लीगल फोर्स नहीं है, फोर्स का मतलब और भी चीज़ें होंगी, जैसे कि को, किसी को इकोनॉमिक सर्कमस्टांसेस के, के वजह से मजबूरी में किसी के यहाँ पर ज़बरदस्ती काम करना पड़े अपनी इच्छा के विरुद्ध, वो भी आपका जो है फोर्स लेबर होगा। और यहाँ पर अगर मिनिमम वेज से कम व्यक्ति को जो है पैसा दिया जाता है क्योंकि उसकी इकोनॉमिक सर्कमस्टांसेस बेकार हैं, तो वहाँ पर भी उसको भी as a force labour consider किया जाएगा अंडर आर्टिकल 23। एक लॉ है bonded labour system abolition act 1976, फिर minimum wages act 1948, contract labour act 1970। ये देखिए, ये जो एक्ट से काफ़ी अभी चर्चा में रही हैं कोविड की वजह से, bonded labour system abolition act, फिर हमारी contract labour act 1970, even minimum wages act भी अभी न्यूज़ में थी क्योंकि यूपी ने जो है मिनिमम वेजेस एक्ट को हटाने, यूपी एमपी में जो है मिनिमम वेजेस एक्ट को हटाने का प्रावधान किया था। तो ये सारी एक्ट्स अभी चर्चा में थी। तो ये सारी एक्ट्स जो है ये provision for traffic in labour, labour beings, labour and force beings, इसके ऊपर जो है आती है और जो है इनको प्रिवेंट करने की कोशिश करती है। अब आर्टिकल 23 ने एक एक्सेप्शन दिया हुआ है। आर्टिकल 23 का अगर क्लॉज 2 अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर एक एक्सेप्शन है अबाउट कंपलसरी सर्विस, क्योंकि हमने अभी देखा कि अगर किसी से ज़बरदस्ती सर्विस कराई जाए अगेंस्ट his will तो उसको जो है फोर्स लेबर में कंसिडर किया जाएगा। तो यहाँ पर एक एक्सेप्शन इनग्रेन्ड है आर्टिकल के अंदर ही। कॉन्स्टिट्यूशन में कहा गया है, आर्टिकल 23 का क्लॉज 2 कहता है, Nothing in this, in this article shall prevent the state from imposing compulsory service for public purposes. मतलब कि अगर पब्लिक पर्पस के लिए कंपलसरी किसी से अगर सर्विस कराई जाए तो वो एज अ बेगार या फोर्स लेबर के रूप में नहीं देखी जाएगी। Provided there is no discrimination on grounds of religion, race, caste और क्लास और एनी ऑफ देम। मतलब कि अगर किसी, तो अगर मतलब इंडियंस से कंपलसरीली गवर्नमेंट कोई सर्विस मांगती है without any discrimination of caste, class, religion या फिर रेस, तो इसको जो है एज एन एक्सेप्शन के रूप में देखा जाएगा और इस सर्विस को बेकार या फोर्स लेबर या बॉन्डेड लेबर के रूप में ट्रीट नहीं किया जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि स्टेट जो है कंपलसरी सर्विस इम्पोज कर सकता है। कुछ कंट्रीज में कंपलसरी मिलिट्री सर्विस इम्पोज की जाती है, जैसे इसराइल हो गया। तो इसी तरह से स्टेट को ये छूट दी गई है कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा कि किसी भी पर्सन पर, किसी भी व्यक्ति पर विदाउट डिस्क्रिमिनेशन ऑफ कास्ट, देखिए without discrimination of religion, race, caste और क्लास, इन डिस्क्रिमिनेशन के आ, को अगर आ, हम ना रखें, इसके बियॉन्ड इन डिस्क्रिमिनेशंस की एब्सेंस में अगर किसी के ऊपर सर्विस इम्पोज की जाती है गवर्नमेंट के द्वारा, कोई भी मिलिट्री सर्विस हो या कोई सिविलियन सर्विस हो या किसी भी अन्य तरह की सर्विस हो, अगर वो इम्पोज करी जाती है तो उसको एज अ फोर्स लेबर या बेगार या बॉन्डेड लेबर के रूप में नहीं देखा जाएगा। और इसके लिए जैसे अगर गवर्नमेंट बोलती है कि मिलिट्री सर्विस या सोशल सर्विस किसी को करनी है जिसकी जिसके लिए गवर्नमेंट मेहनताना नहीं देगी या गवर्नमेंट पेमेंट नहीं करेगी, तो इसको जो है एज अ ट्रैफिक के रूप में हम कंसिडर नहीं करेंगे। अब यहाँ पे एक जो चीज़ आपको नोटिस करनी है वो ये है कि ये जो एक्सेप्शन किया गया है वो केवल आ, आप देखिए कि एक्सेप्शन जो है on the basis of gender किया जा सकता है, क्योंकि जेंडर को as a ground of discrimination consider किया गया है। अगर जेंडर के बेसिस पर डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है तो वो अलाउड है। केवल डिस्क्रिमिनेशन अगर गवर्नमेंट जो है कंपलसरी कंपलसरी सर्विस करवाती है तो डिस्क्रिमिनेशन केवल रिलीजन, रेस, कास्ट और क्लास के बेसिस पे नहीं होना चाहिए। कोई दूसरा criteria like age, like gender, अगर इन बेसिस पर डिस्क्रिमिनेशन गवर्नमेंट करती है तो वो रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन या रीजनेबल डिस्क्रिमिनेशन होगा और वो अलाउड है। अब नेक्स्ट हम देखते हैं आर्टिकल 24। आर्टिकल 24 में कोई क्लॉज नहीं है, अकेला ये आर्टिकल है, सिंपल सीधा सा आर्टिकल है। आर्टिकल कहता है no child below the age of 14 years shall be employed to work in any factory or mine or engaged in any hazardous employment. मतलब कि कोई भी व्यक्ति, कोई भी बच्चा जिसकी एज 14 साल से कम है तो वो जो है किसी भी फैक्ट्री, माइन या किसी हजार्डस एक्टिविटी जैसे कि कंस्ट्रक्शन वर्क या रेलवे में काम नहीं करेगा और 14 साल से नीचे के बच्चों को इन एरियाज में एम्प्लॉयमेंट नहीं दिया जाएगा। बट ये जो आर्टिकल है ये आपका आर्टिकल बच्चों का एम्प्लॉयमेंट किसी हार्मलेस या इनोसेंट वर्क में प्रोहिबिट नहीं करता। अगेन यहाँ पे अगर कोई uh, uh, अगर मान लीजिए सेल्फ एग्जीक्यूटरी आर्टिकल नहीं है, अगर इस आर्टिकल को कोई ब्रीच करता है, तोड़ता है, तो इस आर्टिकल के अंदर किसी भी सजा का प्रावधान नहीं है। तो इसको रेगुलेट करने के लिए, इसको जो है इम्प्लीमेंट करने के लिए या एग्जीक्यूशन के लिए इसके पार्लियामेंट ने एक लॉ बनाई थी जिसका नाम था child labour prohibition and regulation act 1986। ये सबसे इंपॉर्टेंट लॉ है इस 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 डायरेक्शन में। इसके अलावा और भी कई सारी लॉज हैं जो कि बच्चों की एम्प्लॉयमेंट को गवर्न करती हैं या रेगुलेट करती हैं। एग्जाम्पल है employment of children act 1938, factories act 1948, mines act 1952, merchant shipping act 1958, plantation labour act 1951, motor transport worker act 1951, apprentice act 1961। ये सभी एक्ट्स जो है इसी आर्टिकल 24 को ही इम्प्लीमेंट करती हैं और ये सभी एक्ट्स जो है बच्चों का एम्प्लॉयमेंट एक सर्टेन एज के नीचे, स्पेसिफिकली 14 साल से नीचे के जो बच्चे हैं उनके एम्प्लॉयमेंट को कहीं ना कहीं प्रोहिबिट करती हैं अलग-अलग एरियाज में।
1996 में सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्ट किया था कि बच्चों के लिए एक जो चाइल्ड लेबर होते हैं जिनको रेस्क्यू, हालाँकि बहुत सारे प्रोहिबिशन हैं, उसके बावजूद भी एक रियलिटी ये है कि चाइल्ड लेबर एक रियलिटी है हमारे आ, हमारी हमारे समाज की। बहुत सारे ऐसे छोटू हम देखते हैं जो कि ढाबेस पर और अनऑर्गेनाइज सेक्टर में वर्क करते हैं और बेसिकली हमारे लिए वो छोटू होते हैं, बट अपनी फैमिली के लिए वो काफ़ी जो है एक अर्निंग मेंबर्स होते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि बच्चों का देखिए बच, जो भी बच्चे हैं जो कि चौदह साल से नीचे के हैं और जो इस तरह की लेबर वाली एक्टिविटीज़ को करते हैं, उनके साथ एक तो एक्सप्लॉयटेशन उनका बहुत ज़्यादा होता है, उनको काफ़ी लंबे टाइम तक काम किया करवाया जाता है और बहुत कम उनको वेजेस दिए जाते हैं। दूसरी चीज़, उनकी जो एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो उनको नहीं प्रोवाइड की जाती क्योंकि वो शुरू से काम में लग जाते हैं। तो इसीलिए ये जो आर्टिकल 24 है ये चाइल्ड लेबर को टोटली प्रोहिबिट करता है below the age of 14 year. Article 24 है, इसमें जो है सुप्रीम को, इसके तहत सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्ट किया था सेंटर को कि एक चाइल्ड रिहैबिलिटेशन वेलफेयर फंड की एस्टैब्लिशमेंट किया जाए, जिससे कि अगर कोई भी ऑफेंडिंग एम्प्लॉयर है, मतलब कि कोई भी ऐसा व्यक्ति जिसने चौदह साल से नीचे के बच्चे को एम्प्लॉय किया है, तो वो जो है एक फ़ाइन डिपॉजिट करेगा इस फंड में और बीस हज़ार रुपये फ़ाइन के रूप में जमा किए जाएँगे हर बच्चे के लिए। मतलब कि अगर मान लीजिए एम्प्लॉयर ए है, इसने चार चाइल्ड लेबर हायर किए हुए हैं, ये सभी चौदह साल से नीचे के हैं, तो ये फोर इंटू ट्वेंटी थाउजेंड मतलब कि एट्टी थाउजेंड जो है सबमिट करेगा चाइल्ड वेलफेयर फंड को, चाइल्ड लेबर वेलफेयर फंड को। अब यहाँ से जो child labour rehabilitation welfare fund को ये सबमिट करेगा एज अ फाइन। अब ये जो पैसा है child labour rehabilitation welfare fund का जो पैसा है, इसको यूज़ किया जाएगा फॉर इम्प्रूवमेंट ऑफ एजुकेशन। बच्चों की जो जो चाइल्ड लेबर रेस्क्यू किया गया है, जो चाइल्ड लेबर बचाया गया है एम्प्लॉयर की क्लचेस से और जिसको निकाला गया है चाइल्ड लेबर वाले जो है एक्सप्लॉयटेशन से, उस बच्चे की एजुकेशन के लिए ये पैसे खर्च किए जाएँगे, उसकी हेल्थ और न्यूट्रिशन के लिए ये पैसे खर्च किए जाएँगे। Commission for protection of child rights act 2005 ये बनाई गई थी, जिससे कि जो है एक एस्टैब्लिश किया जाए एक नेशनल कमीशन और एक स्टेट कमीशन बच्चों की चाइल्ड राइट्स के प्रोटेक्शन के लिए। तो एक एक्ट बनाई गई थी। अगर आपसे मान लीजिए क्वेश्चन आता है, कभी प्रीलिम्स में क्वेश्चन आता है कि which of these bodies are a constitutional body, और वहाँ पर अगर आपको आपको दिया जाता है national commission for child rights, तो वो गलत होगी क्योंकि ये स्टैट्यूटरी बॉडी है। ये जो बॉडी है ये लॉ के द्वारा या स्टैच्यू के द्वारा क्रिएट की गई है और लॉ का नाम है commission for protection of child rights act 2005। तो ये जो एक्ट है इसने दो बॉडीज क्रिएट की नेशनल लेवल पर national commission for protection of child rights और स्टेट लेवल पर state commission for protection of child rights. उसके साथ साथ इस इसी एक्ट के तहत, मतलब कि child protection of child rights act के तहत ही एक जो है चिल्ड्रंस कोर्ट बनाई गई है जिससे कि बच्चों के जो राइट्स का वायलेशन अगर होता है तो उनका स्पीडी ट्रायल किया जा सके, उनको जल्दी से जल्दी सुलझाया जा सके। नाउ नेक्स्ट अगर हम देखें, अगर हम बात करें employment, prohibition of employment of children in factories की, तो 2006 में अगेन जो है गवर्नमेंट ने और भी कुछ चीज़ें बैन की थी, जैसे कि फैक्ट्रीज में, माइंस में, यहाँ पर बच्चों का जो एम्प्लॉयमेंट है वो बैंड है। बट अगर आप बच्चों की चाइल्ड लेबर की बात करेंगे तो चाइल्ड लेबर काफ़ी प्रिडोमिनेंट होता है डोमेस्टिक एरियाज में, जैसे कि डोमेस्टिक सर्वेंट के रूप में जो है बच्चों को यूज़ किया जाता है, और बिजनेस एस्टैब्लिशमेंट जैसे होटल्स हो गए, ढाबा हो गए, रोड साइड ढाबा जो होते हैं, रेस्टोरेंट्स हो गए, शॉप्स और फैक्ट्रीज, रिजॉर्ट्स, यहाँ पर काफ़ी चाइल्ड लेबर का यूसेज किया जाता था। तो इन सभी एरियाज में भी चाइल्ड लेबर का यूसेज अलाउड नहीं है, चाइल्ड लेबर अलाउड नहीं है। तो कोई भी व्यक्ति अपने डोमेस्टिक सर्वेंट के रूप में, बिजनेस एस्टैब्लिशमेंट जैसे कि होटल हो गया, ढाबा हो गया, रेस्टोरेंट हो गया, शॉप हो गई, फैक्ट्रीज हो गई, स्पा हो गए, रिजॉर्ट हो गए, टी शॉप हो गए, इन सब जगहों पर चाइल्ड लेबर को एम्प्लॉय नहीं कर सकता। अगर कोई भी व्यक्ति 14 साल से नीचे के बच्चे को एम्प्लॉय करता है तो उसको प्रोसिक्यूट किया जा सकता है और उसके ऊपर पीनल एक्शंस लिए जा सकते हैं, मतलब उसके ऊपर जो है सजा का प्रावधान किया गया है। अब नेक्स्ट हमारा है आर्टिकल 25, और आर्टिकल 25 से हमारे right to freedom of religion शुरू होंगे। तो right to freedom of religion काफ़ी इंपॉर्टेंट राइट्स हैं हमारे, और ये कहीं ना कहीं हमें इंडियन पॉलिटी को या फिर इंडिया के जो हमारी जो फेडरल सिस्टम है उसको सेकुलर टिंज देते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमारा जो फ्रीडम है ये सबको जो है समान रूप से रिलीजन को प्रोफेस और प्रोपगेट करने की और बिलीव करने की जो है फ्रीडम प्रदान करता है। तो आर्टिकल 25 में तीन क्लॉसेस, दो क्लॉसेस हैं। पहला क्लॉज कहता है कि subject to public order, morality and health and to other provisions of part of this part, all persons are equally entitled to freedom of conscience and the right to freely profess, practice and propagate religion. अब यहाँ पे ये देखिए यूनिक आप आर्टिकल देखेंगे, इस आर्टिकल में सबसे पहले लिमिटेशंस बताई गई हैं। तो हमारे जो फ्रीडम ऑफ रिलीजन है ये अनलिमिटेड फ्रीडम नहीं है, इसमें जो है तीन लिमिटेशंस हैं। Limitation in the form of public order, फिर मोरालिटी और हेल्थ। इन तीन की लिमिटेशन के को ध्यान में रखते हुए अगर मतलब पब्लिक ऑर्डर, मोरालिटी और हेल्थ को अगर हम एडहेयर कर रहे हैं तो उसके बाद उन सबको हमें एडहेयर करते हुए अगर हम आ, जो मतलब हमारा जो फ्रीडम है, हम सभी लोगों को फ्रीडम है कि हम अपनी जो जो भी हम रिलीजन में बिलीव करते हैं उसको प्रोफेस कर सकें, उसको प्रैक्टिस कर सकें और उसको प्रोपेगेट कर सकें। ठीक है, तो आप इन सबको हम देखेंगे। प्रोफेस का मतलब क्या होता है, प्रैक्टिस का मतलब होता है और क्या होता है और प्रोपेगेट का मतलब क्या होता है। ये आर्टिकल 25 का क्लॉज 1 है। आर्टिकल 25 का क्लॉज 1 कहता है कि सभी पर्सन्स को इक्वली एंटाइटल्ड हैं कि वो उनको फ्रीडम मिलेगी कॉन्शियंस की, और साथ साथ उन वो अपना जो रिलीजन है उसको प्रोफेस कर सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं और प्रोपेगेट कर सकते हैं। इसका इम्प्लीकेशन क्या है कि सभी के पास फ्रीडम है कॉन्शियंस की, मतलब कि हम सभी के पास इनर फ्रीडम है कि हम चाहें तो जिस भी तरह का हम रिलेशनशिप चाहें गॉड से या किसी और क्रीचर में हम बिलीव करते हो तो उससे हम उस तरह का जो रिलेशनशिप है वो अपनी मर्जी के अनुसार इस्टेब्लिश कर सकते हैं। मतलब कि यहाँ पर अगर मान लीजिए आप बिलीव करते हैं गॉड में और आप जो है एक फॉर्मलेस गॉड में बिलीव करते हैं तो आपको वो बिलीफ रखने की आज़ादी है। अगर आप जो है फॉर्म ऐसा ऐसे गॉड जिनका फॉर्म हो तो फॉर्म वाले गॉड में बिलीव करते हैं, सगुण ब्रह्म में अगर आप बिलीव करते हैं तो उसकी भी आपको आज़ादी है। अगर आप जो है किसी क्रीचर्स में बिलीव करते हैं, जैसे बहुत सारे ट्राइबल्स जो है नेचर वर्शिप करते हैं और क्रीचर्स को जो है उनकी वर्शिप करते हैं, तो उसकी भी हमें फ्रीडम दी गई है। तो ये इनर फ्रीडम है कि वो अपना रिलेशनशिप भगवान के साथ या फिर कोई भी व्यक्ति अपना रिलेशनशिप क्रीचर्स के साथ जो है मोल्ड कर सके, उसको जो है बना सके और जिस भी तरीके से वो चाहता है उस तरीके से वो वर्शिप कर सके। दूसरा हमें राइट मिला है राइट टू प्रोफेस। तो हमें तीन राइट्स हैं, प्रोफेस, प्रैक्टिस और प्रोपगेट। प्रोफेस मतलब कि हम खुले आम अपनी रिलीजियस बिलीफ को डिक्लेयर कर सकते हैं और फेथ को ओपनली डिक्लेयर कर सकते हैं और फ्रीली फ्रीली डिक्लेयर कर सकते हैं। मतलब कि हम समाज में खड़े होकर सबके सामने ये कह सकते हैं कि हम इस रिलीजन में बिलीव करते हैं। कोई भी हमें जो है इसको, इसके प्रोफेशन को, मतलब कि हमें कोई रोक नहीं सकता कि हमें हमें पूरी स्वतंत्रता है अपने रिलीजन को या अपने बिलीफ को डिक्लेयर करने की। तो इसको बोला जाता है राइट टू प्रोफेस। नेक्स्ट है आपका right to practice. Right to practice का मतलब क्या है कि हमें जो है रिलीजियस वर्शिप, रिचुअल, सेरेमनीज वगैरह प्रैक्टिस करने का, एग्जिबिट करने का पूरा पूरा राइट है, पूरा पूरा अधिकार है। तो हम अपनी प्रैक्टिस के फॉर्म में हम जो है टेंपल जाके या अपनी जो प्लेस ऑफ वर्शिप है वहाँ पर जा कर के वर्शिप कर सकते हैं। रिचुअल्स जो होते हैं हमारे, जितने भी कर्म कांड हैं, जो भी हमारा तरीका है वर्शिप करने का, उसको फॉलो कर सकते हैं। कोई अगर सेरेमनी है तो उसको कंडक्ट कर सकते हैं। अपने बिलीफ को एग्जिबिट कर सकते हैं समाज में और अपने आइडियाज़ को भी एग्जिबिट कर सकते हैं समाज में in the form of religious symbols.
फिर right to propagate, right to propagate का मतलब क्या है कि हमें ये भी आज़ादी है कि हम ट्रांसमिट और डिसमिनेट कर सकें अपने रिलीजियस बिलीफ्स को, मतलब कि हमारे जो भी हमारी धारणा है, रिलीजियस जो भी हमारी बिलीफ्स हैं, उनको हम दूसरों को बता सकें, अपने रिलीजन के बारे में दूसरों के साथ चर्चा कर सकें। बट यहाँ पे एक I R कोलो केस में ये साफ किया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि राइट टू प्रोपगेट का मतलब ये नहीं है कि हमें राइट टू कन्वर्ट मिल जाता है। प्रोपगेट कर सकते हैं, हम अपने रिलीजन के बारे में लोगों को बता सकते हैं, उनको अवगत करा सकते हैं अपने रिलीजन से, अपने रिलीजन की जो धारणाएँ हैं उनके बारे में दूसरों को जानकारी दे सकते हैं। बट हमें ये राइट नहीं है, ये अधिकार नहीं है कि हम दूसरों को अपने रिलीजन में कन्वर्ट करें। तो राइट टू कन्वर्ट नहीं दिया जाता है अंडर आर्टिकल 25। फोर्सेबल कन्वर्जन, इसका मतलब ये हुआ कि फोर्सेबल कन्वर्जन जो है हमारे फ्रीडम ऑफ कॉन्शियंस को इम्पिंज करती है, खरा उनको जो है उसके ऊपर चोट करती है। और ये जो फ्रीडम ऑफ कॉन्शियंस है ये सभी को गारंटी किया गया है। अगर मान लीजिए आप मुझे आपके पास अगर राइट टू कन्वर्ट दिया जाए किया जाए, इसका मतलब ये होगा कि पर्सन ए जो है पर्सन बी को कन्वर्ट कर सकता है। इसका मतलब ये हुआ कि पर्सन बी का जो right to freedom of conscience था उसको हर्ट किया जा रहा है अगर राइट पर्सन ए को ये अधिकार दिया जाए कि वो किसी को कन्वर्ट कर सके। कन्वर्जन में बेसिकली क्या है, हम दूसरे को कहीं ना कहीं ये बिलीव, ये जो है दूसरे पर व्यक्ति को हम ये यकीन दिलाते हैं कि उस वो जिस उसको जो वो जिस भी गॉड में बिलीव करता है वो गॉड उसमें उसका बिलीफ गलत है। तो इसका मतलब ये हुआ कि फ्रीडम ऑफ कॉन्शाइंस जो है हम किसी ना किसी व्यक्ति की छीनते हैं जब भी हम उसको कन्वर्ट कर रहे हैं। तो इस वजह से राइट टू कन्वर्ट ग्रांटेड नहीं है अंडर राइट टू प्रोपगेट। और ये बहुत इंपॉर्टेंट केस में आया था I R कोलो केस, उसके अंदर ये एस्टैब्लिश किया गया था। सॉरी, I R कोलो में नहीं है, ये Stanislaus versus state of MP case में है। I am really sorry for taking the wrong name. जो हमारा freedom of right to right against conversion है, मतलब कि सुप्रीम कोर्ट ने 25 आर्टिकल 25 में ये क्लियर किया था कि हमें जो है राइट कन्वर्जन का कोई अधिकार नहीं है। और ये जो हमारा ये जो एस्टैब्लिश किया गया है इस केस में एस्टैब्लिश किया गया है जिसका नाम है Stanislaus versus state of Madhya Pradesh, ठीक है। ये 1977 का केस है और यहाँ पे जो लॉजिक दिया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा वो ये दिया गया था कि रिलीजियस प्रैक्टिसेस जो है और रिलीजियस जो फेथ हैं ये सभी को समान रूप से ग्रांट की गई हैं। इसी वजह से किसी भी व्यक्ति विशेष के पास ये अधिकार नहीं है कि वो दूसरे व्यक्ति का जो right to freedom of conscience है उसको हर्ट करते हुए उसको कन्वर्ट करे। तो ये हमारा आर्टिकल 25 का क्लॉज 1 था। आर्टिकल 25 की अगर हम क्लॉज 2 की बात करें, सॉरी क्लॉज 1 की को ही अगर हम देखें तो यहाँ पर न केवल रिलीजियस बिलीफ्स की बात की गई है बल्कि रिलीजियस प्रैक्टिसेस की भी बात की गई है। आर्टिकल 25 का क्लॉज 2 कहता है कि nothing in this article shall affect the operation of any existing law और prevent the state from making any law. मतलब कि जो भी हमने आर्टिकल 25(1 में देखा कि आपको जो है फ्रीडम ऑफ कॉन्शियंस है, freedom of right to propagate है, प्रैक्टिस है, प्रोफेस है रिलीजन, वो सारे राइट्स जो है स्टेट को प्रिवेंट नहीं कर सकते कि वो लॉ बनाए, या फिर कोई लॉ ऐसी बनी हुई है तो उसको भी जो है उसके ऑपरेशन को प्रिवेंट नहीं कर सकते अगर उसका आर्टिकल 25 के क्लॉज 2 का सब क्लॉज ए कहता है, आर्टिकल 25 के क्लॉज 2 का सब क्लॉज ए कहता है रेगुलेटिंग और restricting any economic, financial, political और other secular activity which may be associated with religious practice. तो यहाँ पे रिलीजियस प्रैक्टिस की भी बात की गई है। अगर कोई ऐसी इकोनॉमिक, सोशल, पॉलिटिकल, फाइनेंशियल या कोई भी सेकुलर एक्टिविटी है जो कि रिलीजियस प्रैक्टिस के साथ एसोसिएटेड है तो उसको जो है रेगुलेट किया जा सकता है। आर्टिकल 25 के क्लॉज 1 में जो अधिकार मिले हैं वो हमें जो है इस, इसके रेगुलेशन से रोक नहीं सकते हैं, स्टेट कैन रेगुलेट इट। दूसरा आपका आर्टिकल 25(2 के का क्लॉज बी कहता है कि जो आर्टिकल 25 के अंदर जो भी अधिकार हैं वो अधिकार पार्लियामेंट को, मतलब जो स्टेट को प्रिवेंट नहीं करते कि वो लॉ ना बना सके, या फिर उसको प्रिवेंट नहीं कर सकते कि, अ, उसकी कि कोई लॉ ऑलरेडी बनी हुई है तो उसके ऑपरेशन को नहीं रोकेंगे। अगर कोई law it provides for social welfare और रिफॉर्म और the throwing open of Hindu religious institutions of a public character to all classes and sections of Hindus. मतलब कि अगर कोई ऐसा, अ, जो है, अ, अगर कोई भी ऐसा रिलीजियस, रिलीजियस प्रैक्टिस है जिसके अंदर कोई टेंपल या फिर कोई भी प्लेस ऑफ वर्शिप, अ, सभी के लिए ओपन नहीं है तो उसको खोला जा सकता है। उसको खोलने के लिए गवर्नमेंट जो है रूल्स रेगुलेशंस बना सकती है। तो यहाँ पे ये भी कहा गया है कि इस आर्टिकल में, अ, ये आर्टिकल जो है स्टेट को नहीं प्रिवेंट करता कि वो सोशल वेलफेयर के लिए कोई नॉर्म्स ना बनाए, मतलब कि स्टेट सोशल वेलफेयर के लिए रिलीजियस प्रैक्टिसेस को, अ, को जो है चेंज कर सकता है। और साथ-साथ अगर कोई रिफॉर्म है जहाँ पर टेम्पल्स को, को जो है पब्लिक के लिए ओपन किया जाए तो वो भी किया जा सकता है। वहाँ पर आप रिलीजियस प्रैक्टिस का सहारा लेकर के उस, उस प्रैक्टिस को जो है प्रोपेगेट नहीं कर सकते। उसके साथ-साथ ये जो अधिकार हैं हमारे ये पर, सभी पर्सन्स के लिए अवेलेबल हैं, मतलब कि सिटीजन्स और नॉन सिटीजन्स दोनों के लिए एप्लीकेबल हैं। बट यहाँ पे हमने देखा था रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस हैं और रेस्ट्रिक्शन पहले ही दी गई हैं। पब्लिक ऑर्डर, मोरालिटी और हेल्थ, ये तीन हमारे ग्राउंड्स हैं जिन बेसिस पर रिलीजन को जो है रेगुलेट किया जा सकता है। रिलीजन को रेगुलेट किया जा सकता है पब्लिक ऑर्डर के फेवर में, रिलीजन को मोरालिटी के फेवर में जो है रेगुलेट किया जा सकता है और हेल्थ के फेवर में भी रेगुलेट किया जा सकता है।
उसके साथ साथ अगर कोई और भी प्रोविजन है फंड, फंडामेंटल राइट का, जैसे अगर आर्टिकल राइट टू इक्वालिटी है वो अगर वायलेट होती है किसी रिलीजियस प्रैक्टिस से तो उस प्रैक्टिस को हटाया जा सकता है। तो जो है राइट्स को हम जो रीजनेबल रेस्ट्रिक्शंस है इन राइट पर, वो पब्लिक ऑर्डर, मोरालिटी, हेल्थ और उसके अलावा बाकी जो प्रोविजंस है फंडामेंटल राइट के, उनके फेवर में रेस्ट्रिक्शंस लगाई जा सकती हैं। फिर हमने देखा था कि स्टेट को परमिट किया गया है कि वो रेगुलेट कर सके फाइनेंशियल, इकोनॉमिक या कोई भी और सोशल एक्टिविटी जो कि किसी रिलीजियस प्रैक्टिस के साथ एसोसिएटेड हो। उसके साथ साथ हिंदू इंस्टीट्यूशंस जो कि पब्लिक कैरेक्टर के हैं उनको भी ओपन किया जा सकता है सबके लिए। अब यहाँ पर आपको एक्सप्लेनेशन ये भी दिया गया है, wearing and carrying of kirpans shall be deemed to be included in the profession of Sikh religion. तो सिख रिलीजन की जो प्रैक्टिस है उसके तहत अगर हम, अगर आप किसी को कृपान वियर करने से या कैरी करने से रोकते हैं तो वो जो है आप उसके राइट टू प्रोफेस और रिलीजन को जो है हार्म करेंगे, क्योंकि right to wear and right to carry kirpan is a is is an is a profession activity of Sikh religion. ठीक है, दूसरा चीज क्या है, यहाँ पे जो टर्म हिंदू यूज किया गया है इन आर्टिकल 25 सब क्लॉज 2, उस आर्टिकल 25 का clause 2 sub clause B, article 25 के क्लॉज 2 और सब क्लॉज बी में एक टर्म यूज किया गया है जहाँ पर कहा गया है हिंदूज के बारे में। तो आर्टिकल 25 का हमने देखा था, आर्टिकल 25 सब क्लॉज 2 बी ये कहता है कि जो हिंदूज हैं, यहाँ पे अगर हम दोबारा देखें तो sub clause article 25 2 clause sub clause B कहता है प्रोवाइडिंग फॉर सोशल वेलफेयर और रिफॉर्म और throwing open of Hindu religious institution. तो यहाँ पे जो टर्म हिंदू यूज किया गया है वो इंक्लूड करेगा ना केवल हिंदूज को बल्कि सिख, जैन, बुद्धिस्ट रिलीजन को जो भी लोग प्रैक्टिस या प्रोफेस करते हैं उनको भी इस वाइडर टर्म हिंदू के अंडर में कंसिडर किया जाएगा। तो जो सोशल वेलफेयर और रिफॉर्म की एक्टिविटी है वो सभी क्लासेस और सेक्शंस ऑफ हिंदू के लिए दी जा सकती है और यहाँ पर जो हिंदू होगा वो इंक्लूड करेगा सिख, जैन और बुद्धिस्ट को भी। फिर नेक्स्ट आपका अगर हम देखें नेक्स्ट आर्टिकल है आर्टिकल 26। इसके अलावा एक और चीज़ जो हमें बात करनी है रिलीजन के मैटर में, वो आ, कुछ केसेस के थ्रू कुछ चीज़ें जो है सुप्रीम कोर्ट ने बताई थी रिलीजन को लेकर के। आ, सुप्रीम कोर्ट ने बहुत सारे केसेस अगर आप देखें, बहुत सारे केसेस हैं जैसे Ratilal Prachand Karamchand Gandhi versus state of Bombay, फिर रामजी लाल मोदी हैं वर्सेस स्टेट ऑफ यूपी, फिर आपके बाकी केसेस हैं जैसे कि दरगाह कमेटी अजमेर वर्सेस सैयद हुसैन अली। तो इन सभी और, और भी बहुत सारे केसेस हैं, इन सभी केसेस को अगर हम कंसिडर करें तो इस केस, इन सभी केसेस के बेसिस पर ये कहा जा सकता है कि रिलीजन, सुप्रीम कोर्ट ने कहा religion is a matter of faith, religion जो है एक आस्था का विषय है, but belief in God is not essential to constitute religion. पर जरूरी नहीं है कि रिलीजन के तहत हम किसी भगवान में या ईश्वर में बिलीव करें, ये फेथ का विषय है, हम क्रीचर्स में भी बिलीव कर सकते हैं। ये चीज़ साफ जो है बताई गई है under art, under the various cases of by the Supreme Court. ठीक है, नेक्स्ट चीज जो आ, कही गई है वो ये है, doctrines of each religion constitute its essential part but the court is competent to examine them. तो जो भी रिलीजन है उसके कुछ एसेंशियल प्रैक्टिसेस हैं, कुछ डॉक्ट्रिन्स हैं, वो उसके एसेंशियल, जिसको हम डॉक्ट्रिन्स ऑफ एसेंशियल या फिर हम बोलते हैं essential religious practices, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म आता है essential religious practices का। इसके बारे में काफ़ी एक केसेस भी चल रहे हैं essential religious practices पर। अगर आपको याद होगा लास्ट ईयर एक सबरीमाला इशू, टेम्पल इशू हुआ था, जहां पर मेंस्ट्रुएटिंग एज की जो विमेन हैं उनके लिए, उनको जो है एंट्री, टेम्पल एंट्री अलाउड नहीं थी। तो उसके अगेंस्ट जो है जब केस किया गया था तो सुप्रीम कोर्ट ने फोर इस टू फाइव जज की जो है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बैठी थी और उसने फोर इस टू वन के रेशियो से इस प्रैक्टिस को जो है essential religious practice नहीं माना था और साथ-साथ इसको जो है सबरीमाला को सभी विमेन के लिए ओपन किया था, because ये राइट टू इक्वालिटी के अगेंस्ट जाता है। तो अब उसके बाद जो है एक रिव्यू पिटीशन फाइल की गई थी और उस रिव्यू पिटीशन में जो है कहा गया था कि रिव्यू पिटीशन में ये डिमांड किया गया था कि दोबारा आप इसको कंसिडर कीजिए, क्योंकि जो हमारे जो लॉर्ड हैं वो जो है वो ब्रह्मचारी हैं और उस पर्टिकुलर सेक्ट के लिए ये एक essential religious practice है जिसके तहत जो है फीमेल्स ऑफ मेंस्ट्रुएटिंग एज ये जो टेम्पल में एंट्री नहीं कर सकती। अब ये review petition for the first time उस वक्त जो हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे रंजन गोगोई जी, उन्होंने ना तो इस, इस पिटीशन को, रिव्यू पिटीशन को एक्सेप्ट किया था ना रिजेक्ट किया था, उन्होंने इसको पेंडिंग पे डाल दिया था और ये कहा था कि ये, ये जो रिव्यू पिटीशन है तब तक इसकी सुनवाई नहीं की जाएगी जब तक बाकी इस तरह के जितने भी केसेस हैं उनके ऊपर एक कॉन्स्टिट्यूशनल डिसीजन नहीं आ जाता। और फिर इस इन, इन सभी पिटिशंस को क्लब करके एक नाइन जज कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के सामने essential religious practices के का जो है क्वेश्चन के रूप में ये रखी गई थी, जिसमें दो तीन चीज़ों के बारे में जो है क्वेश्चनिंग की गई है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच से, जहां पर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच से ये पूछा गया है कि क्या ये प्रैक्टिसेस essential religious practice में आएंगी, क्योंकि यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने साफ कहा है कि रिलीजन के कुछ ऐसे प्रैक्टिसेस हैं जो एसेंशियल होती हैं, बट कौन सी प्रैक्टिसेस एसेंशियल होंगी ये सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करेगा। तो कुछ ऐसी प्रैक्टिसेस हैं जो कि कम्युनिटीज़ बोलती हैं कि ये एसेंशियल हैं और जिनके खिलाफ जो है केसेस चल रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक आपका फीमेल जेनिटल म्यूटिलेशन की प्रैक्टिस है जो कि दाऊदी बोहरा कम्युनिटी में प्रैक्टिस की जाती है, उसके बारे में जो केस था उसको क्लब किया गया है। सबरीमाला का जो टेम्पल इशू है उसको क्लब किया गया है। और इसी तरह से सैंक्टम सैंक्टोरम जो बहुत सारी दरगाह होती हैं उनकी बात की गई है जहाँ पर फीमेल की एंट्री अलाउड नहीं है। तो ये, और फिर जो फायर टेम्पल है जहाँ पर अगर कोई पारसी फीमेल किसी नॉन पारसी मेल के साथ मैरिज करती है तो उसकी एंट्री जो है फायर टेम्पल से बाहर कर दी जाती है। तो ये सारी जो प्रैक्टिसेस हैं इनके ऊपर जो है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का डिसीजन आएगा, तब वो और जानकारी देंगे कि essential religious practices का क्या डॉक्ट्रिन होना चाहिए। तो ये ठीक है, ये एक इम्पॉर्टेंट इशू था जो कि मैं current affairs के साथ आपका रिलेट करके आपको समझा रही हूँ, जो कि आपके प्रीलिम्स में आ सकता है। अब आगे हम बढ़ते हैं आर्टिकल 26 की तरफ। आर्टिकल 26 की अगर हम बात करें तो आर्टिकल 26 में कहा गया है कि subject to public morality, public order, morality and health. तो सेम हमारे जो है 25 और 26 में सेम रिस्ट्रिक्शन दी गई है पब्लिक ऑर्डर की, मोरालिटी की और हेल्थ की। फिर कहा गया है एवरी रिलीजियस डिनोमिनेशन और एनी सेक्शन there of. तो हर रिलीजियस डिनोमिनेशन मतलब कि हर रिलीजियस कम्युनिटी और उसके हर सेक्शन के पास कुछ राइट्स दिए गए हैं। क्या क्या राइट हैं? पहला राइट है right to establish and maintain institutions of public for religious and charitable purposes. तो उनके पास अधिकार है कि वो एस्टैब्लिश कर सकें और मेंटेन कर सकें इंस्टीट्यूशंस रिलीजियस पर्पस के लिए और चैरिटेबल पर्पस के लिए। दूसरा उनके पास अधिकार है right to manage its own affairs in matters of religion. Religion के मैटर्स में वो अपने अफेयर्स को खुद से मैनेज कर सके, ये उनको अधिकार दिया गया है। तीसरा है right to own acquire own and acquire movable and immovable property. तो उनके पास ये भी अधिकार है कि वो मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी को एक्वायर या ओन कर सकें। फिर उनके पास अधिकार है right to administer such property in accordance with the law. Law के अकॉर्डिंग जो भी प्रॉपर्टी उन्होंने एक्वायर की है उसको एडमिनिस्टर भी कर सकते हैं। तो ये चार जो है अधिकार दिए गए हैं हर रिलीजियस डिनोमिनेशन को। तो ये कोई भी यहाँ पे किसी रिलीजन के बारे में रखा नहीं है, सभी रिलीजन्स के बारे में यहाँ पे बात की गई है और सभी रिलीजन्स को आ, कहा गया है, मतलब सभी रिलीजन और उनकी डिनोमिनेशन जैसे सेक्ट होती हैं, जैसे कि अगर हम हिंदू रिलीजन की बात करें तो हिंदू रिलीजन में बहुत सारी सेक्ट हैं, इस्लाम में भी बहुत सारी सेक्ट्स हैं, शिया, सुन्नीज, इस तरह के जो डिविजन्स हैं। कोई भी डिवीज़न हो, किसी भी रिलीजन के कोई भी डिवीज़न की बात करें या सेक्ट की बात करें, उन सभी को मौलिक अधिकार है कि वो कोई भी रिलीजियस इंस्टीट्यूशन एस्टैब्लिश कर सकते हैं और मेंटेन कर सकते हैं चैरिटेबल पर्पस के लिए। वो अपने जो मैटर्स हैं, रिलीजन के मैटर्स हैं और अपने अफेयर्स हैं, उनको खुद से मैनेज कर सकते हैं। वो अपनी मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी एक्वायर कर सकते हैं। आपको याद होगा इंडिविजुअल्स को जो है राइट टू प्रॉपर्टी नहीं है, बट रिलीजियस डिनोमिनेशंस और रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस के पास right to movable and immovable property grant किया गया है। फिर उसके बाद जो है उनको ये भी अधिकार दिया गया है कि वो अपनी प्रॉपर्टी को एडमिनिस्टर कर सकते हैं, जैसे वो चाहें वैसे अपनी जो प्रॉपर्टी है उसको एडमिनिस्टर मतलब कि दूसरे दूसरों को जो है दे सकते हैं कि वो उस प्रॉपर्टी को एडमिनिस्टर करें। अब हम बात करते हैं right freedom to manage religious affairs में अगर हम आगे बढ़ें तो यहाँ पे ये भी कहा गया है, देखिए राइट आर्टिकल जो 25 है, देखिए जो इम्पोर्टेंट बात हमें समझनी है वो ये है कि आर्टिकल 25 जो है हमें गारंटी करता है, इंडिविजुअल के आ, को जो है गारंटी करता है right to freedom of religion, जबकि आर्टिकल 26 एक रिलीजियस डिनोमिनेशन को गारंटी करता है राइट टू रिलीजियस फ्रीडम। तो मतलब कि ये आर्टिकल 26 जो है ये कलेक्टिव फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, जबकि आर्टिकल 25 ये राइट ऑफ इंडिविजुअल्स के लिए, इंडिविजुअल्स को ग्रांट किया गया है। आर्टिकल 26 भी आर्टिकल 25 की तरह इसके ऊपर भी लिमिटेशंस हैं पब्लिक ऑर्डर की, मॉरालिटी की और हेल्थ की, बट बाकी जो प्रोविजंस है फंडामेंटल राइट के वो आर्टिकल 26 के ऊपर अप्लाई नहीं होते। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि किसी भी रिलीजियस डिनोमिनेशन को रिलीजियस डिनोमिनेशन कहलाने के लिए तीन कंडीशंस को फुलफिल करना होगा। पहली कंडीशन ये है, ये ये कलेक्शन होना चाहिए इंडिविजुअल्स का जिनके पास सिस्टम हो बिलीफ का और वो अपने आप को जो है कंड्यूसिव और स्पिरिचुअल वेलबींग के लिए ये बिलीफ जो है होनी चाहिए। मतलब कि रिलीजियस डिनोमिनेशन कहलाने के लिए किसी भी बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स के पास एक पूरा बिलीफ का सिस्टम होना चाहिए और ये बिलीफ का सिस्टम उनके वेलबींग, स्पिरिचुअल वेलबींग के लिए एसेंशियल होना चाहिए। दूसरी चीज़ ये जो है एक कॉमन ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए। आ, किसी भी रिलीजियस को, रिलीजियस डिनोमिनेशन को रिलीजियस डिनोमिनेशन कहलाने के लिए ये जो बिलीफ का सिस्टम है ये कॉमन होना चाहिए, इनकी जो ऑर्गेनाइजेशन है ये कॉमन होनी चाहिए। फिर इसके पास एक डिस्टिंक्टिव नेम होना चाहिए, इसका अपना खुद का अलग नेम होना चाहिए। ये जो क्राइटेरिया है इसके तहत सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि रामकृष्ण मिशन और आनंद मार्ग रिलीजियस डिनोमिनेशन है क्योंकि उनके अपने अलग नेम है, उनके अपने जो है कॉमन ऑर्गेनाइजेशन है अलग, और उसके साथ साथ उनकी जो है एक belief system, values value system है पूरा, जो कि उनकी स्पिरिचुअल वेलबींग को मेंटेन करता है। तो इस तरह से आनंद मार्ग और रामकृष्ण मिशन ये रिलीजियस डिनोमिनेशन है अंडर हिंदू रिलीजन। फिर ऑरबिंदो सोसाइटी को जो है रिलीजियस डिनोमिनेशन नहीं कहा गया है, क्योंकि उसका कोई कॉमन ऑर्गेनाइजेशन या कॉमन ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। डिस्टिंक्टिव नेम तो है, उसको हम कह ऑरबिंदो सोसाइटी तो बोलते हैं, बट कॉमन ऑर्गेनाइजेशन भी अगर आप देखें तो है, बट इसकी अगर हम रिलीजियस प्रैक्टिसेस देखें तो वो एसेंशियल नहीं है स्पिरिचुअल वेलबींग के लिए, वो ऐसे कॉमन उन, उन प्रैक्टिसेस का कॉमन ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। इस वजह से ऑरबिंदो सोसाइटी एक रिलीजियस डिनोमिनेशन नहीं कहलाएगी। अब अब अगर हम आगे बढ़े, नेक्स्ट राइट की तरफ बढ़ें तो हमारा ट्वेंटी, आर्टिकल 27 कहता है, आर्टिकल 27 भी एक छोटा सा आर्टिकल है, उसका, उसमें कहा गया है कि no person shall be compelled to pay any taxes the proceeds of which are specifically appropriated in payment of expenses for promotion और maintenance of any particular religion और रिलीजियस डिनोमिनेशन। मतलब कि कोई भी व्यक्ति को, किसी भी व्यक्ति को कंपेल नहीं किया जाएगा, उसके ऊपर जो है प्रेशर नहीं डाला जाएगा कि वो किसी भी तरह का टैक्स पे करे जिससे कि किसी पर्टिकुलर रिलीजन को प्रमोट किया जाए या फिर किसी पर्टिकुलर रिलीजियस डिनोमिनेशन को प्रमोट किया जाए। आपको याद होगा पहले बहुत सारे टैक्स हुआ करते थे जजिया करके, और ये सारे जो टैक्स थे ये एक पर्टिकुलर रिलीजियस डिनोमिनेशन को या एक पर्टिकुलर रिलीजन के प्रमोशन के लिए जो है यूज़ किए जाते थे। इनकी प्रोसीड्स को एक पर्टिकुलर रिलीजियस डिनोमिनेशन के बेटर बेटरमेंट के लिए यूज़ किया जाता था। तो वो सारे टैक्सेस जो है अब इंडिया के अंदर इलीगल हैं। इस तरह का कोई भी टैक्स लेवी नहीं किया जा सकता जिससे सिर्फ एक पर्टिकुलर रिलीजन को मेंटेन किया जाए या किसी एक पर्टिकुलर रिलीजियस डिनोमिनेशन को मेंटेन किया जाए। इसका मतलब ये है कि स्टेट जो है, मतलब कि गवर्नमेंट, ये पब्लिक मनी जो कि हम टैक्सेशन के रूप में इकट्ठी की है उसको किसी पर्टिकुलर प्रमोशन के प्रमो, किसी पर्टिकुलर रिलीजन के प्रमोशन या मेंटेनेंस के ऊपर खर्च नहीं किया जा सकता। इससे क्या होगा कि स्टेट जो है वो किसी पर्टिकुलर रिलीजन को फेवर नहीं कर पाएगा, पैट्रोनाइज नहीं कर पाएगा, उसको किसी भी रिलीजन को जो है रिलीजियस पैट्रोनेज नहीं मिलेगी, स्टेट पैट्रोनेज नहीं मिलेगी, और ना ही किसी पर्टिकुलर रिलीजन को सपोर्ट किया जाएगा और बाकी रिलीजन्स के खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन किया जाएगा। तो टोटल हमने जो यहाँ पे हमने देखा है कि टैक्सेशन किसी वन पर्टिकुलर रिलीजन के प्रमोशन के लिए अलाउड नहीं है। इसका मतलब ये है कि जो टैक्सेस हैं उनको अगर हम सभी रिलीजन के प्रमोशन के लिए खर्च करें तो वो अलाउड है। किसी वन पर्टिकुलर रिलीजन के लिए हम खर्च नहीं कर सकते, बट, बट हम टैक्सेस को मल्टीपल रिलीजन्स के लिए या सभी रिलीजन के मेंटेनेंस के लिए हम टैक्सेस को खर्च कर सकते हैं।
प्रोविजन केवल जो है किसी पर्टिकुलर टैक्स की लेवी को प्रोहिबिट करता है, फ़ी को प्रोहिबिट नहीं करता। मान लीजिए कोई फ़ी लगाई जाती है किसी रिलीजियस डिनोमिनेशन में विजिट करने के लिए, तो उसके ऊपर कोई प्रोहिबिशन नहीं है, बस टैक्सेस प्रोहिबिटेड हैं, फ़ी प्रोहिबिटेड नहीं है। क्योंकि फ़ी का जो पर्पस है वो सेकुलर एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, जैसे कि हमने देखा है जो आपका माता वैष्णो देवी का जो श्राइन बोर्ड है वो मेंटेन करता है उस पर्टिकुलर रिलीजियस डिनोमिनेशन को। इस तरह से बाकी रिलीजियस डिनोमिनेशन को भी मेंटेन किया जाता है, सेकुलरली एडमिनिस्टर किया जाता है, तो उनके लिए जो है फ़ी रखी रखी जा सकती है। मेंटेन या प्रमोट करने के लिए फ़ी जो है या किसी भी तरह का जो टैक्स है वो नहीं लिया जा सकता। अगर फ़ी लेवी की गई है पिलग्रिम्स के ऊपर जिससे कि उनको स्पेशल सर्विस प्रोवाइड की जाए या फिर सेफ्टी मेजर्स लगाए जाएं उनके लिए, तो ये भी अलाउड है क्योंकि ये टैक्स की कैटेगरी में नहीं आता है। इसी तरह से किसी भी रिलीजियस एंडाउमेंट, मीटिंग या रेगुलेशन एक्सपेंडिचर के लिए भी फ़ी जो है लेवी की जा सकती है। अब आर्टिकल 28 की तरफ बढ़ते हैं। आर्टिकल 28 में कहा गया है, आर्टिकल 28 का क्लॉज 1 कहता है, no religious instruction shall be provided in any educational institution wholly maintained out of state funds. मतलब कि पूर्णतः अगर सरकारी खर्चे पर कोई रिलीजियस कोई, कोई भी जो है इंस्टीट्यूशन मेंटेन किया गया है तो वहाँ पर किसी भी तरह का रिलीजियस इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर ये जो चीज़ नोटिस करनी है वो है wholly maintained out of state funds. मतलब कि अगर पूरी तरह से कोई भी रिलीजियस कोई भी जो आपका इंस्टीट्यूशन है वो केवल गवर्नमेंट के खर्चे पर चलती है तो उसमें के अंदर रिलीजियस इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड नहीं की जाएगी। फिर आर्टिकल ट्वेंटी एट का क्लॉज टू कहता है कि nothing in clause one shall apply to an educational institution which is administered by the state but has been established under any endowment or trust which requires that religious instruction shall be imparted in such an institution. तो ये जो प्रोविजन है ये उन एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के ऊपर अप्लाई नहीं होगा जो कि स्टेट के द्वारा तो एडमिनिस्टर किए जाते हैं बट वो किसी एंडाउमेंट और ट्रस्ट के अकॉर्डिंग बनाए गए हैं और उस एंडाउमेंट या ट्रस्ट ने कहा है कि वहाँ पर रिलीजियस इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड की जा सकती है। जैसे कि पहले अगर हम पहले हम बात करें एएमयू की, अभी तो एएमयू के ऊपर केस चल रहा है। पहले एएमयू जो है अगर आप इसकी शुरुआत देखेंगे तो ये एंडाउमेंट और ट्रस्ट के अकॉर्डिंग एस्टैब्लिश किया गया था एएमयू, और यहाँ पर रिलीजियस इंस्ट्रक्शन इम्पार्ट की जाती थी। तो इस तरह का अगर कोई इंस्टीट्यूशन जो कि जहाँ पर स्टेट एडमिनिस्टर तो कर रहा है बट उसको जो है आ, कोई एंडाउमेंट सॉरी वो किसी ट्रस्ट के अंदर एस्टैब्लिश्ड है तो उसके अंदर जो है रिलीजियस इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड की जा सकती है।
फिर जो थर्ड चीज़ है, थर्ड क्लॉज है आर्टिकल 28 का क्लॉज 3 कहता है no person shall be attending any educational institution recognised by the state और receiving aid out of the state. मतलब कि कोई भी ऐसा रिलीजियस इंस्टीट्यूट हो जो कि स्टेट के द्वारा रिकॉग्नाइज किया गया हो, मतलब कि जो स्टेट या सेंट्रल यूनिवर्स किसी भी हमारी जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट के द्वारा रिकॉग्नाइज्ड हो या फिर गवर्नमेंट से फंड को रिसीव कर रहा हो, वहाँ पर किसी भी इंस्टीट्यूशन के अंदर रिलीजियस इंस्ट्रक्शन की रिक्वायरमेंट नहीं की जाएगी। मतलब कि it should not be required, the students will not be required to take part in any religious instruction that may be imparted in such institution. तो वहाँ पर अगर कोई रिलीजियस इंस्ट्रक्शन इम्पार्ट की जाती है उसके लिए किसी भी बच्चे के ऊपर दबाव नहीं डाला जाएगा कि वो उस रिलीजियस इंस्ट्रक्शन को रिसीव करे, ठीक है। उसके अलावा ये भी कहा गया है कि उसकी कंसेंट के बिना किसी को भी रिलीजियस इंस्ट्रक्शन अगर प्रोवाइड की जा रही है तो वो बिना कंसेंट के उस व्यक्ति को रिलीजियस इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड नहीं की जाएगी अगर ऐसा एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है जो कि गवर्नमेंट के द्वारा रिकॉग्नाइज्ड है या फिर गवर्नमेंट से फंड को रिसीव करता है। अगर माइनर है, क्योंकि माइनर्स जो है उनकी अगर हम बात करें कंसेंट की तो वो कंसेंट जो है उनकी वैलिड नहीं होती क्योंकि वो सोचने सम, समझने की क्षमता उनके अंदर नहीं होती है। तो माइनर के केसेस में जो कॉन्सेंट होगी उनके गार्जियन से ली जाएगी, तो उनके गार्जियन की कंसेंट नीड होगी की आवश्यकता पड़ेगी रिलीजियस इंस्ट्रक्शन के लिए। तो इसके तहत आप देख सकते हैं कि आर्टिकल 28 में क्लॉज 1, क्लॉज 2, क्लॉज 3, इसमें तीन डिफरेंट टाइप के इंस्टीट्यूशंस की बात की गई है। पहला इंस्टीट्यूट जो कि होली मेंटेन्ड है स्टेट के द्वारा। अगर कोई इंस्टीट्यूट पूरी तरह से स्टेट के द्वारा मेंटेन्ड है वहां पर किसी भी तरह की रिलीजियस रिलीजियस इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड नहीं किया जाएगा, zero, no religious instruction will be provided. दूसरा है आपका institution administered by the state but established under endowment और ट्रस्ट। यहाँ पर जो है रिलीजियस इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड की जा सकती है, बट रिलीजियस इंस्ट्रक्शन जो प्रोवाइड की जाएगी तो ये जो है ये प्रोवाइड की जा सकती है इसमें बी वाले इंस्टीट्यूट में। तीसरा है institution recognised by the state. कोई भी इंस्टीट्यूशन जो पूर्णतः प्राइवेट है, बस स्टेट ने रिकॉग्नाइज किया हुआ है, तो उसमें रिलीजियस इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड की जा सकती है, बट किसी के ऊपर दबाव नहीं डाला जा सकता कि वो उस रिलीजियस इंस्ट्रक्शन को हासिल करे। वॉलेंटरी बेसिस पर लोग जो है रिलीजियस इंस्ट्रक्शन अटेन कर सकते हैं। फिर institution receiving aid out of state, aid out of state again अगर इस तरह का रिलीजियस इंस्टीट्यूशन है तो यहाँ पर भी वॉलेंटरी बेसिस पर रिलीजियस इंस्ट्रक्शन प्रोवाइड की जा सकती है। तो केवल ए में कंप्लीटली प्रोहिबिटेड है, बी में परमिटेड है, सी और डी में वॉलेंटरी बेसिस पर अलाउ की जाती है।
अब हमारे कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स, इनको हम कल कल के लेक्चर में देखेंगे। थोड़े से लेक्चर बड़े हो जा रहे हैं और मेरे पास हमेशा कमेंट्स आ रहे हैं, पर्सनली आप लोग मैसेज कर रहे हैं कि लेक्चर्स को थोड़ा छोटा रखें। तो एजुकेशनल और कल्चरल राइट्स को हम कल देखेंगे और उसके साथ साथ कोशिश करेंगे कि जल्दी से जल्दी हम इस फंडामेंटल राइट के चैप्टर को कंप्लीट करें। आपके कोई भी कमेंट्स हों तो उनको आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, अपने फीडबैक को मेरे साथ शेयर करें। I am really sorry कि मुझे थोड़ा सा टाइम लगा अभी वीडियोस बनाने में। आप में से बहुत सारे लोगों को मालूम है कि मेरा सिलेक्शन अभी रिसेंटली यूपीपीसीएस की जो 2008 की परीक्षा हुई थी उसमें as a commercial tax officer के रूप में हुआ है। तो मैं काफ़ी ज़्यादा बिजी हो गई थी, कोई ना कोई घर पर आ रहा था, जिस वजह से मुझे टाइम नहीं मिल पाया कि मैं आपके लिए वीडियो बना पाऊँ। बट अब थोड़ा सा मैं अपने लिए टाइम निकाल के और आपके लिए टाइम निकाल के वीडियोस को रेगुलरली बनाती रहूँगी। Sorry about that.